Hello everyone, I'm Dr. Kanishka Kaushik. Welcome you all on Toppers Stop. So in this video we will discuss revision of industrial relation and labor laws. तो यहाँ पे हम हिंदी एंड इंग्लिश दोनों के अंदर ही है अपने कंटेंट को कवर करेंगे। इसमें बेसिकली हम देखेंगे कि industrial relations जो होते हैं उनकी अप्रोचेस क्या होती है। सेकंड में हम इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 को डिस्कस करेंगे एंड एंड में 2020 के अंदर लॉकडाउन के टाइम में जो है हमारी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट जो है और जो लेबर लॉज थी उनमें कुछ मॉडिफिकेशन की गई थी अगले आने वाले तीन साल के लिए, ताकि जो अभी इकोनॉमी स्लो डाउन हुई है उसमें चेंजेस किए जाए जा सके। तो उन सबको भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये करंट और प्लस स्टैटिक आपकी वीडियो जाएगी, उसी के साथ हम एमसीक्यूज़ को भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो से शुरू कर शुरू करने से पहले कल जो पार्ट था मेरा इंग्लिश एंड साइंस का था, उसमें मैंने दो क्वेश्चन पूछे थे आपसे। एक था क्वेश्चन कि जो स्टैटिस्टिक्स होते हैं हमारी कंट्री के अंदर वो कौन रिलीज़ करता है, तो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो उसका आंसर था। और वहीं पे ये पूछा गया था कि बाइल जो एक सिक्रेटरी जूस होता है वो कहाँ से सिक्रेट होता है, तो वो लीवर से होता है। तो असीत कुमार नायक जो है उन्होंने सबसे पहले आंसर किया। दोनों का कॉन्ग्रेचुलेशन असीत, ऐसे ही पढ़ते रहिए, जल्दी आप अपना एग्जाम क्लियर कर पाएंगे। और उसी के साथ जो विश्वजीत साहू है उन्होंने जो है उसका आंसर दिया था बेसिकली कि एटीपी क्या होता है, तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो होता है वो बेसिकली एटीपी की फुल फॉर्म होती है। तो आज हम शुरू करते हैं अप्रोचेस टू industrial relation से। सारे इसमें पढ़ने नहीं है हमें, सिर्फ जो मेन मेन है वो पढ़ने हैं। तो अगर हम अप्रोचेस देखते हैं कि <coughs> सॉरी industrial relations को हम कभी भी डील करने जाते हैं तो हम किस अप्रोच से उस चीज़ को देखते हैं। तो फर्स्ट आ जाता है इसमें सिस्टम अप्रोच, सेकंड आता है unitary approach, third is pluralist approach, D is Marxist approach, ये आ जा आपका सोशियोलॉजिकल अप्रोच, फिर गांधीयन अप्रोच आती है, साइकोलॉजिकल अप्रोच आती है और ह्यूमन रिलेशन अप्रोच आती है, जिनको अब हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले industrial relation में साइकोलॉजिकल अप्रोच को देखते हैं। यहाँ पे देखिए बेसिकली क्या चीज़ है कि कोई भी कंपनी में एक इशू हुआ, ठीक है। अब आपकी साइकोलॉजी है कि आप उसको किस तरीके से प्रिटेंड कर रहे हैं, मतलब कि आप किस तरीके से उसको प्रिडिक्ट कर रहे हैं, चीज़ को अपने ऊपर ले रहे हैं, ठीक है। और एक दूसरा वर्कर या फिर दूसरा जो वहाँ का ओनर होगा वो उस चीज़ को किस तरीके से प्रिडिक्ट कर रहा है, तो ये क्या होती है, साइकोलॉजी होती है। तो कोई भी इशू या फिर कोई भी जो कॉन्फ्लिक्ट होता है वो लेबर या मैनेजमेंट के बीच में जब होता है तो एवरी ग्रुप, मतलब लेबर का ग्रुप और जो मैनेजमेंट का ग्रुप है वो किस तरीके से नेगेटिवली परसीव करते हैं एक दूसरे के बिहेवियर को। जैसे मैनेजमेंट वाले क्या कहेंगे कि यार ये वर्कर्स तो काम ही नहीं करना चाहते, वर्कर्स क्या सोचेंगे, क्या साइकोलॉजी <coughs> सॉरी क्या साइकोलॉजी रखेंगे कि जो मैनेजमेंट है वो तो हमारा ध्यान ही नहीं रखता है। तो ये क्या हो गई आपकी साइकोलॉजिकल अप्रोच हो गई। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं सोशियोलॉजिकल अप्रोच को। तो यहाँ पे बेसिकली जो मैनेजमेंट होता है, पूरी टीम होती है, उसके क्या गोल्स है इंडस्ट्री को लेके, वर्कर का क्या एटीट्यूड है अपने काम को लेके, किस तरीके से इंडस्ट्री के अंदर जो चेंज है वो परसीव हो रहे हैं। तो यहाँ पे बेसिकली बहुत सारे ब्रॉड सोशल फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि जो इंस्टीट्यूशन है उसका कल्चर क्या है, कस्टम्स क्या है जहाँ पे वो इंस्टीट्यूशन है, स्ट्रक्चरल चेंजेस क्या क्या उसके अंदर आ रही है, स्टेटस क्या है, सिंबल्स क्या है, इस तरीके की जो चीज़ें होती है जो वर्कर्स या फिर जो मैनेजमेंट वहाँ पे है, क्या वो चेंजेस को रजिस्ट करता है या फिर वो एक्सेप्ट करता है, ये सारी चीज़ें जो है वो आपके सोशियोलॉजिकल अप्रोच के अंदर आएगी। फिर डिस्कस करते हैं ह्यूमन रिलेशन अप्रोच को। तो ह्यूमन रिलेशन अप्रोच की जो मेजर प्रॉब्लम होती है इंडस्ट्रियल रिलेशन में वो ये होती है कि बेसिकली एम्प्लॉयर जो होता है वो प्रेशर देता है वर्कर्स के ऊपर काम करने का, यहाँ पे जो है वर्कर्स का रिएक्शन होता है। तो ये जो एक ताना बाना होता है एम्प्लॉयर के बीच में और वर्कर्स के बीच में, ये क्या हो गई आपकी ह्यूमन रिलेशन अप्रोच हो गई कि किस तरीके से वर्कर या फिर जो मैनेजमेंट है वो अपने प्रेशर के ऊपर और वर्क के ऊपर जो है रिएक्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बेसिकली क्या होता है कि अगर बहुत ज़्यादा मैनेजमेंट से प्रेशर आ रहा है तो क्या हो सकता है, प्रोटेस्ट हो सकता है, रेजिस्टेंस हो सकती है। और ये जो है वर्कर्स ये भी मान के चल सकते हैं कि चलो यार हमारा मैनेजमेंट अच्छा है, थोड़ा सा काम और कर लेते हैं। तो ये क्या हो गया, ह्यूमन रिलेशन अप्रोच होगी जो भी किसी भी इंडस्ट्रियल रिलेशन का मेन पार्ट है किसी इंडस्ट्री को रन करने के लिए। फिर आते हैं गांधीयन अप्रोच के ऊपर। एक चीज़ और, जो हिंदी का कंटेंट है ना वो मैंने इसके बाद में दिया है, आप यहाँ पे समझ लीजिए, आपको याद करना होता है तो आप वहाँ से पढ़ लीजिए। PDF जो है वो अभी थोड़ी मिलनी मुश्किल होगी बिकॉज मेरा स्केड्यूल जो है वो बहुत ज़्यादा बिजी हो गया है कल से, तो मैं कुछ कुछ जो पिक्स है वो Telegram Channel पे पोस्ट कर दूँगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बाकी का स्टडी कंटेंट मैं वहाँ पे पोस्ट करती रहूँगी। तो जब आपको रिवीजन करनी है तो प्लीज़ आप वीडियो से ही कर लीजिएगा, इतना आपको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। तो गांधीयन अप्रोच के बारे में बात करते हैं तो गांधी जी क्या थे, नॉन वायलेंस के लिए थे, कहते थे सब मिलजुल के रहो, तो ये चीज़ भी यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ के ऊपर अप्लाई होती है। तो गांधीयन अप्रोच जो है वो बेसिकली ट्रुथ के ऊपर, नॉन वायलेंस के ऊपर और नॉन पोजेशन के ऊपर। जैसे गांधी जी ने तो बहुत ज़्यादा मतलब ऐसी वेग बात कह दी थी कि जो भी ओनर होता है उसके पास जितनी भी वेल्थ या प्रॉपर्टी है वो अपने पास ना रखे, वो वर्कर्स के बीच में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दे या फिर उनके साथ कंट्रीब्यूशन रखे। तो इस तरीके की जो स्टेटमेंट्स थी वो गांधीयन अप्रोच के अंदर थी। तो ये इन्होंने कहा कि जो कैपिटल और लेबर है उसका एक पीसफुल कोएग्जिस्टेंस होना चाहिए। ये वाली स्टेटमेंट आपको याद रखनी है कि गांधीयन अप्रोच क्या थी बेसिकली। और यहाँ पे कहा था कि जो ट्रस्टीशिप होता है उसका मतलब होता है कि कोऑपरेशन हो कैपिटल और लेबर के बीच में। वहीं पर ये जो रूल्स थे इनको कहा गया कि ये जो रूल्स आप फॉलो करेंगे उससे जितने भी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स हैं वो अपने आप ही रिजॉल्व हो जाएंगे। और वहीं पे जो वर्कर्स की रीजनेबल डिमांड्स हैं तो कलेक्टिव एक्शन के थ्रू उनको रिड्रेस करना है इंडस्ट्री का एक स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और जो एम्प्लॉयर होता है उसको अपने एम्प्लॉय की सभी जितनी भी डिमांड्स होती हैं उनको फुलफिल करना चाहिए। वहीं पर जो ट्रेड यूनियंस होती हैं उनको डिसाइड करना चाहिए कि किस तरीके से जो है स्ट्राइक पे जाना चाहिए और जो स्ट्राइक होती है वो हमेशा पीसफुल रहनी चाहिए और नॉन वायलेंट मेथड की होनी चाहिए। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं सोशियो एथिकल अप्रोच के ऊपर। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है, एक विलिंगनेस है, मतलब देखो सोशियो हो गया, क्या मतलब सोशल में क्या होता है, लोग मिलजुल के रहते हैं, एक सोसाइटी तभी बनती है। एथिकल मतलब हमारे आदर्श क्या है, हम किस तरीके से अपनी मोरल वैल्यूज़ को फॉलो करके चीज़ों को कर रहे हैं। तो यहाँ पे विलिंगनेस जो है वो क्रिएट की जाती है ताकि पार्टनर्स की तरह जो वर्कर्स है या फिर जो मैनेजमेंट है या एम्प्लॉयर है वो रह सके और एक कोड ऑफ एथिक्स हो मतलब कि जो ओनर है वो वर्कर्स के साथ कुछ गलत ना करे, जो जो उनको राइट्स मिलने चाहिए वो दे, और वर्कर्स की भी ये ड्यूटी होती है कि वो पूरी प्योरिटी के साथ अपनी ड्यूटी को फॉलो करे। तो ये मैनेजमेंट की फिलोसफी और कोड ऑफ एथिक्स जो है वो डेवलप होना ज़रूरी होता है सोशो एथिकल अप्रोच के अंदर। मैनेजमेंट एंड वर्कर्स जो होते हैं उनको जॉइंट कंसल्टेशन की एक अर्ज होनी चाहिए कि हाँ हम जो है मिलजुल के काम करेंगे। उसके साथ जो है वीवी गिरी की ये जो स्टेटमेंट है ये आपको याद रखनी है, क्योंकि मैंने आपको आज सुबह की वीडियो में ही बताया है कि जो आपके accounting principles है या फिर जो industrial relations है उसमें बेसिक चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, डीप में जाके कोई नहीं पूछेगा। तो ये बहुत बेसिक डेफिनेशन है और आप अगर इसको नहीं याद करेंगे तो आप मिस आउट कर सकते हैं अपना। तो वीवी गिरी जो है उन्होंने स्ट्रेस किया था कलेक्टिव बार्गेनिंग के ऊपर और म्यूचुअल नेगोशिएशंस के ऊपर। कलेक्टिव बार्गेनिंग मैं आपको पहले भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि मतलब कि अगर कोई भी एक इशू अराइज होता है तो उसमें मिलजुल के जो है वो हो जाए कि ओनर का भी नुकसान ना हो, लेबर का भी नुकसान ना हो और एक बीच का रास्ता निकला है, वो होती है कलेक्टिव बार्गेनिंग। तो स्ट्रेस जो है वो कलेक्टिव बार्गेनिंग के ऊपर और म्यूचुअल नेगोशिएशंस के ऊपर होना चाहिए किसी भी डिस्प्यूट के सेटलमेंट के लिए। तो ये स्टेटमेंट आप याद रखेंगे। फिर आता है सिस्टम अप्रोच। सिस्टम अप्रोच किसने डेवलप किया था ये आपको याद रखना है। तो जेपी डनलोप जो थे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी 1958 के अंदर जो है सिस्टम अप्रोच को डेवलप किया गया था। यहाँ पे बेसिकली क्या कहा गया कि देखिए जो एक इंडिविजुअल होता है वो एक पार्ट होता है ऑनगोइंग सोशल सिस्टम का। मतलब हम देखिए सोसाइटी में रह रहे हैं, आप किसी भी सोसाइटी में रहते हैं तो आप उस सोसाइटी का पार्ट है, ठीक है, पार्ट भी है प्लस आपकी एक खुद की इंडिविजुअल आइडेंटिटी भी है। तो ये क्या हो गया, सोशल सिस्टम अप्रोच हो गई, ठीक है। तो जो भी बिहेवियर किसी भी पर्सन के थ्रू एक्शन रोल जो भी इंडिविजुअल कोई प्ले करता है वो उस कल्चर की सोसाइटी के बेसिस पे शेप होता है। जैसे कि ये मान लीजिए कि मैं किसी स्टेट का या किसी जगह का नाम ले लूँगी, एक हाइपोथेटिकल एरिया है वो, वहाँ पे जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग हो जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा लॉयल है, पर जो दूसरा एरिया है वो वहाँ पे नहीं है इस तरीके के। तो ये क्या हो गया, बेसिकली बिहेवियर एक्शन है जो कल्चर ऑफ सोसाइटी के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे जो है थ्री एलिमेंट सिस्टम अप्रोच के होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। तो इनपुट, प्रोसेस एंड आउटपुट, मतलब किस तरीके से जो है बिहेवियर का इनपुट हो रहा है, कैसे उसका जो है काम के दौरान जो है उसको आगे लेके जाया जा रहा है और उसका आउटपुट क्या आ रहा है, मतलब उसका अच्छा रिजल्ट आ रहा है या फिर उसका बुरा रिजल्ट आ रहा है। ये थ्री एलिमेंट्स आपके सिस्टम अप्रोच के हो जाते हैं। तो सोसाइटी जो होती है वो एक क्यू देती है, सिग्नल देती है इंडिविजुअल्स को कि किस तरीके से किस सिचुएशन में एक्ट करना चाहिए। और वहीं पे इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, वैल्यू सिस्टम्स होते हैं, जो अदर करैक्टरिस्टिक्स होते हैं सोसाइटी के, वो इन्फ्लुएंस करती है कि किस तरीके से एक इंडिविजुअल का जो आउटकम है, रिस्पॉन्स किस सिचुएशन में किस तरीके से रहेगा, और वो सभी सोसाइटल फैक्टर्स के ऊपर शेप किए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि प्रिंसिपल्स क्या होने चाहिए गुड industrial relations के। तो देखिए मैनेजमेंट और जो ट्रेड यूनियंस है, जब उनकी विलिंगनेस होती है, मतलब वो खुद से अपने आंतरिक तौर से चाहते हैं और उनके अंदर एबिलिटी भी होती है ताकि वो प्रॉब्लम से फ्रीली डील कर सके, इंडिपेंडेंटली डील कर सके और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ डील कर सके, वो एक गुड industrial रिलेशन माना जाता है। यहाँ पे कलेक्टिव बार्गेनिंग को रिकॉग्नाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि किसी का भी नुकसान ना हो।
वहीं पे डिजायबिलिटी होती है कि जो एसोसिएशन ऑफ वर्कर्स है और जो मैनेजमेंट है वो एक साथ मिलके काम करे। <coughs> सॉरी गाइज, मैंने थोड़ा ठंडा खा लिया था तो उसकी वजह से मेरे गले में बार बार चोकिंग हो रही है। तो यहाँ पे जो डिजायरेबिलिटी होती है association of workers and management की गवर्नमेंट के साथ मिलके काम करने की, ये होनी चाहिए industrial relations के अंदर। और वहीं पे जो एम्प्लॉय के ग्रीवेंसेस है, मतलब जो भी वर्कर काम कर रहे हैं उस इंडस्ट्री के अंदर, जो भी उनकी प्रॉब्लम्स है, इश्यूज़ है, उनका एक फेयर रिड्रेस है, मतलब कि उनका सॉर्ट आउट एक फेयर तरीके से करना मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। नेक्स्ट देखते हैं कि वर्किंग कंडीशन और जो पेमेंट होती है फेयर वेजेस की, वो सेटिस्फैक्ट्री लेवल की होनी चाहिए वर्कर्स के लिए। वहीं पे एक सुटेबल सिस्टम जो है एम्प्लॉयज़ का इंट्रोड्यूस करना चाहिए जिसमें कि उनको एजुकेशन एंड ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा सके। मतलब मान लीजिए कि कोई इंडस्ट्री है, उसमें कोई न्यू वर्कर आता है या एक बंच ऑफ न्यू वर्कर्स आते हैं, उनको कोई नॉलेज नहीं है, तो ये जो है इंडस्ट्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उनको ट्रेनिंग और एजुकेशन प्रोवाइड करें, ना कि उनको सुनाया जाए कि यार तेरे को तो कुछ आता ही नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से ट्रेनिंग एंड एजुकेशन देना मैनेजमेंट का काम हो जाता है। वहीं पर एक प्रॉपर कम्युनिकेशन सिस्टम जो है वो डेवलप करना होता है मैनेजमेंट एंड एम्प्लॉयज़ के बीच में, ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और वहीं पर better working condition, living condition और रीजनेबल वेजेस जो है वो इंश्योर करनी होती है। एम्प्लॉयज़ जो है उनको डेवलप करना होता है कि वो किस तरीके से टेक्नोलॉजिकल, सोशल और इकोनॉमिक चेंजेस से अपने आप को अडेप्ट कर सकते हैं, मतलब अपने अंदर चेंजेस लेके आए। ऐसा नहीं है कि वो ये सोचे कि हम रूढ़िवादी तरीके से ही चलते जाएंगे और हमारा सस्टेनेबल वे में जो है सर्वाइवल होता जाएगा, ऐसा नहीं होगा। उनको टेक्नोलॉजिकल, सोशल और इकोनॉमिक चेंजेस अपने अंदर लाने होंगे। ये वाला पॉइंट आप नोट अच्छे से कर लीजिएगा। यहाँ पे जो पॉजिटिव कॉन्ट्रीब्यूशन देखा जाता है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ कंट्री के अंदर देखा जाता है, अगर गुड industrial relations मेंटेन होते हैं तो। अब हमने बात कर ली कि क्या-क्या अप्रोचेज होती है industrial relation की, क्या गुड industrial relations के होने चाहिए पाथवेज। अब जो है कौन-कौन से लोग ऐसे होते हैं industrial relation सिस्टम के अंदर जो कि आपस में एक ताना बाना बना के जब चलते हैं, एक कोऑपरेटिव वे में चलते हैं, तो industrial relations बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली हम उन मेजर <coughs> सॉरी मेजर स्टेक होल्डर्स जो है उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। तो industrial relations के अंदर सबसे पहले आते हैं एम्प्लॉयज़, ठीक है, फिर आता है लेबर जो कि कॉन्स्टिट्यूट होता है, और फिर आता है गवर्नमेंट। वहीं पे देखिए ये तीनों तो जो है एक साथ मिलके काम करेंगे। अब दूसरे साइड क्या आ गए, कस्टमर्स हो गए जिनके लिए प्रोडक्ट जो है फिर जो सर्विसेज है वो प्रोड्यूस की जा रही है। ट्रेड यूनियंस है जो कि इन सारी चीज़ों की देखभाल कर रहे हैं कि किस तरीके से सुपरविजन कर रहे हैं और मेंटेन कर रहे हैं कि आगे जो है जो भी industrial relations है वो मेंटेन रहे, वर्कर्स का जो इशू है वो सॉर्ट आउट होता रहे और जो मैनेजमेंट है उसको भी प्रॉफिट हो। और वहीं पर जो वेंडर्स होते हैं वो सारे मिलके industrial relation का पार्टिसिपेट स्टेक होल्डर्स बनते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं ट्रेड यूनियन का क्या होता है यहाँ पे रोल बेसिकली। तो ट्रेड यूनियन जो होते हैं वो वर्कर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं, वो इंसिस्ट करते हैं कि किस तरीके से जो मेंबर्स हैं उनके यूनियन, जो ट्रेड यूनियन है या फिर जो इंडस्ट्री के मेंबर्स हैं उनकी कल्चरल और एजुकेशनल क्वालिटीज़ की डेवलपमेंट की जा सके। वहीं पर एम्प्लॉयर्स और उनकी ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो देखिए एम्प्लॉयर जो होता है उसको एक तरीके से अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हुए, मतलब ये नहीं कि वो अपना ही नुकसान कर दे, एक हेल्दी इंडस्ट्रियल एटमॉस्फेयर बनाना ज़रूरी होता है जिससे कि ऑर्गेनाइजेशंस के जो भी ऑब्जेक्टिव होते हैं, उस इंडस्ट्री के जो भी ऑब्जेक्टिव्स है वो अचीव हो सके और वहीं पे फुल कोऑपरेशन ऑफ वर्कर्स जो है वो मिल सके उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए। फिर गवर्नमेंट को देखते हैं तो गवर्नमेंट का देखिए मैं एक बार थोड़ा डिटेल में बता देती हूँ, वो थोड़ा कम कंटेंट मेरे को लग रहा था। तो यहाँ पे जो है गवर्नमेंट और जो स्टेट मशीनरी होते हैं वो बेसिकली रेगुलेट करती है कि जो वर्कर ऑर्गेनाइजेशन है और जो एम्प्लॉयर ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब कि जो करा रहा है, वर्किंग करा रहा है और जो वर्क कर रहे हैं उनके बीच में एक रिलेशनशिप जो होता है उसको रेगुलेट करना गवर्नमेंट का काम होता है। किस तरीके से? लॉज के थ्रू, रूल्स एंड रेगुलेशंस के थ्रू। तो ये किस तरीके से होता है? स्टैच्यूज एंड लेजिस्लेशंस जो बनाई जाते हैं गवर्नमेंट के थ्रू, उससे रेगुलेशन एक रहेगा उनके रिलेशनशिप का। वहीं पे जुडिशरी, अगर मान लीजिए कि एम्प्लॉयर है और जो एम्प्लॉय है उसके बीच में कोई इशू अराइज हो भी गया तो जुडिशरी है हमारे पास ताकि वो जितने भी ट्रिब्यूनल्स होते हैं वो उन डिस्प्यूट्स को सॉर्ट आउट कर सके। वहीं पे एग्जीक्यूटिव मशीनरी होती है। एग्जीक्यूटिव मशीनरी क्या करती है कि जितने भी रूल्स होते हैं, प्रोसीजर्स होते हैं, अवार्ड्स होते हैं, उनको ले डाउन करती है, मतलब बनाती भी और फिर बाद में उसको मॉनिटर भी करती है। तो ये वाले पॉइंट्स आप याद रखेंगे गवर्नमेंट के। नेक्स्ट देखते हैं कि मैनेजमेंट का क्या रोल होता है। तो देखिए एक ऑर्गेनाइजेशन जो होती है उसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, उसके देखिए लेबर्स तो होते ही होते हैं कि किसी भी इंडस्ट्री का पार्ट जो है वो लेबर है, बट जो एक ऑर्गेनाइजेशन एक सुपीरियर लेवल की बात करते हैं तो जो ऑफिशियल्स होते हैं जो कि डेजिग्नेटेड होते हैं कोऑर्डिनेशन ऑफ एक्टिविटीज़ के लिए, उससे मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनती है। तो यहाँ पे जो मैनेजमेंट का क्या रोल होता है कि जो एम्प्लॉई है उसके बेनिफिट्स है उनको एडमिनिस्टर करना, वहीं पे regulating terms and condition of employment जो है उसको ले डाउन करना और एम्प्लॉयज़ को बताना कि देखिए आपकी ये सर्विस कंडीशंस है, इस तरीके से आपको काम करना है। वहीं पे जो सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट्स है और वेलफेयर है वो प्रोवाइड करना अपने वर्कर्स को, कोऑर्डिनेशन करना कि एक हिरार्कियल और फॉर्मल कम्युनिकेशन चैनल जो है ऑर्डर एंड डायरेक्टिव्स का बना रहे हैं, मतलब कि एक फॉर्मल वे में आप अपने ऑर्डर्स एंड डायरेक्टिव्स दे और उनके इश्यूज़ को भी सुने। और स्टाइल और मैनर जो होता है एक एम्प्लॉयर के ऑर्गेनाइजेशन का कि वो किस तरीके से अपना वर्क करते हैं और क्या टर्म एंड कंडीशन वो एम्प्लॉयमेंट की रखते हैं, ये रोल ऑफ मैनेजमेंट के अंदर आता है। ये हमने डिस्कस करा अप्रोचेस के बारे में जो स्टैटिक पोर्शन था। अब देखिए इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट की बात आ रही है और ये वाला जो आपका एक्ट है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इस वजह से मैंने इसको इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया। तो मीनिंग क्या होता है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट का, तो 1947 के अंदर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट आई थी जिसमें एक डेफिनेशन दी गई थी। यहाँ पे जो टर्म था इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट उसका मतलब था कि एनी डिस्प्यूट और डिफरेंस, तो मतलब कोई भी झगड़ा या फिर सोच का जो फ़र्क है किस किस के बीच में, एम्प्लॉयर्स एंड एम्प्लॉयर्स के बीच में, मतलब एक फैक्ट्री के अंदर दो पार्टनर्स हैं, एक इंडस्ट्री के अंदर दो पार्टनर्स हैं, उन्हीं की सोच में कोई फ़र्क आ जाता है, वो आपस में मैच नहीं कर पाते हैं या उनके बीच में कोई लड़ाई हो जाती है, वो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट माना जाएगा। वहीं पे एम्प्लॉयर और वर्कमैन के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट अराइज हो जाता है वर्कमैन एंड वर्कमैन के बीच में ही हो जाता है, मतलब जो वर्कर्स है उन्हीं के बीच में हो जाता है। तो ये सारे क्या होते हैं, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के अंदर आएंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में जो डिस्प्यूट होगा उसको इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट माना जाएगा। तो और क्या है कि ये जो डिस्प्यूट है ये हमेशा एम्प्लॉयमेंट से कनेक्टेड होने चाहिए या फिर नॉन एम्प्लॉयमेंट से। नॉन एम्प्लॉयमेंट का क्या मतलब है कि अगर मान लीजिए कोई वर्कर है उसको नौकरी से निकाल दिया गया तो उसके लिए तो ये एक इशू हो गया ना कि उसको वो तो नॉन एम्प्लॉयड हो गया, तो ये नॉन एम्प्लॉयमेंट का हो गया। और वहीं पर एम्प्लॉयमेंट के टर्म्स में जितनी भी कंडीशन ऑफ लेबर होती है किसी भी पर्सन के भी, मतलब किसी भी, अ, जो पर्सन है या फिर जो लेबर है उसकी जो भी वर्किंग कंडीशंस होती हैं उनके साथ वो किस तरीके से कनेक्ट हो पाते हैं, वो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के अंदर आता है आपका। अब जो है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के कोजेस क्या होते हैं, क्या क्या रीज़न की वजह से होते हैं, तो यहाँ पे दो तरीके की कैटेगरी के अंदर किया गया है। First is economic and second is non economic. Economic में वेजेस, बोनस एंड अलाउंसेस से रिलेटेड जो भी इश्यूज होते हैं वो आ जाएंगे। वहीं पे जो कंडीशंस ऑफ वर्क है, वर्किंग आवर्स है, लीव है, हॉलीडेज़ है, मतलब कि हॉलीडेज़ जो है वो विदाउट पे आपको हो रही है, मतलब कि आपकी तनख्वाह काटी जा रही है अगर आप कोई भी छुट्टी ले रहे हैं, तो ये सारे आ गए आपके इकोनॉमिक के अंदर। और वहीं पे unjust lay off and retrenchment अगर की जाती है तो ये सारे इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट इकोनॉमिक के अंदर कोजेज आ गए। वहीं पे नॉन इकोनॉमिक में विक्टिमाइजेशन ऑफ वर्कर कर रहा है, मतलब कि मान लीजिए कि एम्प्लॉय ने जो मतलब, अ, ओनर था उसने कोई गलती करी और उसने वो एम्प्लॉय के ऊपर डाल दी कि इसने करी थी, तो उससे क्या हो गया, वो विक्टिम बन गया। Ill treatment by staff members, staff members जो वो इल ट्रीटमेंट कर रहे हैं वर्कर्स के साथ, सिंपैथेटिक स्ट्राइक्स हो रही है, पॉलिटिकल फैक्टर्स है, इनडिसिप्लिन है, ये सारे नॉन इकोनॉमिक डिस्प्यूट के कोजेस हो जाते हैं आपके। अभी तक वीडियो पसंद आई है तो अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि आप वीडियो देखते हो और सब्सक्राइब चैनल को नहीं करते हैं तो हम सोर्सेज आपके लिए फिर नहीं ला पाएंगे, ये बात बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। नेक्स्ट जो है ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के। तो यहाँ पे गुड रिलेशंस को मेंटेन करना, प्रमोट करना और सिक्योर करना इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 का ऑब्जेक्टिव है। वहीं पे जितने भी डिस्प्यूट्स, डिस्प्यूट्स होते हैं उनके बीच मतलब कि, अ, डिस्प्यूट्स जो होते हैं उनको सेटल आउट करना और जो डिफरेंसेस होते हैं किसी के भी बीच में उनको मिनिमाइज करना थ्रू एडजुडिकेशन, वो आ गया ऑब्जेक्टिव के अंदर। वहीं पे एक सुटेबल मशीनरी को प्रोवाइड करना ताकि जो डिस्प्यूट है उनकी इन्वेस्टिगेशन जो होते हैं वो फेयर तरीके से हो सके। इलीगल स्ट्राइक्स और जो लॉकआउट्स होते हैं उनको प्रिवेंट करना। वहीं पे जो वर्कमैन होते हैं उनको in matter, matter of lay off, retrenchment and wrongful dismissal and victimisation, मतलब इन चारों केसेस में जो है रिलीफ प्रोवाइड करना अगर उनके साथ कुछ गलत हुआ होता है। तो वहीं पे जो है वर्कमैन जो है उसको कलेक्टिव बार्गेनिंग प्रोवाइड करना और कंसिलिएशन को प्रमोट करना इसके ऑब्जेक्टिव आ जाते हैं। अब इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 जो थी उसमें बहुत बार अमेंडमेंट आई है, तो इसके साथ जो है बिजनेस इन्वायरमेंट के साथ साथ ही यहाँ पे चेंजेस आते रहता है। तो यहाँ पे एक स्पेशल लेजिस्लेशन है that is industrial dispute act 1947 जो कि वर्कमैन के ऊपर अप्लाई होती है।
किसके ये डिपेंड नहीं करता कि उसकी वेज कितनी है, मतलब चाहे वो वर्कर छोटे लेवल का हो या फिर वो बड़े लेवल का हो, वो अमाउंट ऑफ वेजेस नहीं देखी जाएगी, सबके ऊपर ये लेजिस्लेशन जो है वो होगा। पर ये जो है कवर करता है कि supervisors drawing wages not exceeding a specific amount per month पर जो है कुछ कैटेगरी के जो एम्प्लॉय होते हैं उनके ऊपर ये अप्लाई किया जाता है। एक फिक्स इनकम रखी जाती है कि अगर इससे ज़्यादा हो गया, मतलब जो बहुत हायर कैटेगरी के हो गए, तो वो इस एक्ट डिस्प्यूट एक्ट के अंदर नहीं आएंगे। वहीं पर जो सर्विस कंडीशंस होती है उनको गवर्न किया जाता है। ये देखा जाता है कि ये जो डिस्प्यूट एक्ट है ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को सप्लीमेंट कर रही है या नहीं कर रही है, और जो कॉन्फ्लिक्ट है उसका प्रिवेंशन करना और सेटलमेंट करना दो पार्टीज़ के बीच में ये एक्ट के अंदर किया जाता है। वहीं पे जो वेरियस जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, उसमें ऑब्जेक्टिव्स जो आईडी है वो भी फाउंड देखने को मिलते हैं, जो कि आगे हम देखने को देखेंगे। और वहीं पे जो टर्म इंडस्ट्री है उसका एक बहुत बड़ा वाइड मीनिंग है, जिसके अंदर बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में देखने को मिलती है, ठीक है। अब देखिए बाई चांस हमने हर कोशिश कर ली कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट ना हो, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट फिर भी हो गया, तो कौन कौन से हमारे पास मशीनरी होते हैं, मतलब कौन कौन से तरीके होते हैं जिससे हम इसको ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आता है कॉन्सिलिएशन। कॉन्सिलिएशन का मतलब होता है सुलह कराना, ठीक है। तो इसमें जो वर्क्स कमेटी होती है, कंसिलिएटिंग ऑफिसर होते हैं, या फिर जो बोर्ड ऑफ कंसिलिएशन होता है, वो क्या करता है, जिसके भी बीच में डिस्प्यूट होती है उसकी क्या करा देता है, सुलह करा देता है। तो ये तीनों नाम आपको याद रखना है कि कंसिलिएशन किन के थ्रू किया जाता है, वर्क्स कमेटी के थ्रू, कंसिलिएटिंग ऑफिसर और बोर्ड ऑफ कंसिलिएशन के थ्रू। आर्बिट्रेशन का क्या मतलब है कि एक बीच में एक मिडल मैन आएगा, वो दोनों की बातचीत कराएगा और फिर सुलह कराएगा। ये हो गया आपका आर्बिट्रेशन। तो उसके लिए कौन काम करता है, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी करता है। वहीं पे एडजुडिकेशन का क्या मतलब है कि एक फॉर्मल प्रोसेस होता है, एक जजमेंट दी जाती है, जो वो जजमेंट होती है वो माननी होती है। तो इस तरीके से जो डिस्प्यूट का रेजोल्यूशन होगा वो एडजुडिकेशन के अंदर आएगा। जैसे कि लेबर कोर्ट्स होते हैं, इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल है, या फिर जो नेशनल ट्रिब्यूनल्स है, ये इसके अंदर आते हैं। ये स्लाइड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाली मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगी, आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मैंने आपको बताया था कि हम छोटी सी न्यूज़ को भी डिस्कस करेंगे। तो क्या हुआ था कि जब कोरोना वायरस इंड्यूस लॉकडाउन हुआ था तो यहाँ पे इंक्रीजिंग नंबर, मतलब कि बहुत सारे जो स्टेट्स है, जैसे कि उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, गुजरात है, उन्होंने अपनी लेबर लॉज के अंदर बहुत सारे चेंजेस लाए थे ताकि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से और ऑर्डिनेंसेस से जो लेबर लॉज है उनको मॉडिफाई किया जा सके। आपको याद रखना है कि लेबर जो है वो एक कंकरेंट सब्जेक्ट है। ये वाला क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली <coughs> सॉरी डायरेक्टली जो है वो पूछा जा सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर कंकरेंट सब्जेक्ट के अंदर आता है लेबर सब्जेक्ट। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि जो स्टेट्स है वो अपने जो भी लॉज है उनको फ्रेम कर सकते हैं, उनको सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है, पर सेंट्रल गवर्नमेंट भी यहाँ पे फ्रेम कर सकते हैं। तो उत्तर प्रदेश जो है उन्होंने एक ऑर्डिनेंस किया जिसमें कि ये कहा गया कि जितने भी लेबर लॉज है उनसे बिजनेसेस को एग्जम्प्ट किया जाता है, मतलब अब बिजनेस जो इंडस्ट्रीज़ है उनको लेबर लॉज को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। कब तक? अगले तीन साल तक। ये वाला टर्म आपको याद रखना है, कौन से स्टेट ने ऐसा किया है ये याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो लेबर लॉज है जैसे कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट से रिलेटेड है, ऑक्यूपेशनल सेफ्टी से, health and working condition of workers है, या फिर जो ट्रेड यूनियन से रिलेटेड है, उन सबको डिफंक्शनल कर दिया गया है अगले तीन साल तक। और जो लॉज रिलेटेड होती है बॉन्डेड लेबर से, डिप्लॉयमेंट ऑफ वीमेन से, चिल्ड्रन से, टाइमली पेमेंट ऑफ सैलरी से, उनको रिलैक्स नहीं किया गया। तो मतलब ये वाली जो है इनको हटा दिया गया है, इनको हटाया नहीं गया है, ये वाला फ़र्क भी आपको याद रखना है। तो जो बॉन्डेड लेबर से रिलेटेड है, वीमेन का डिप्लॉयमेंट मतलब वीमेन को जो एम्प्लॉय किया जाता है, चिल्ड्रन रिलेटेड है, या फिर जो सैलरीज का पेमेंट टाइम पे होना चाहिए, ये वाली अभी भी है, ये वाली अब नहीं है तीन साल के लिए, ठीक है, फिर दोबारा आ जाएंगी। तो ये जो चेंजेस हैं बेसिकली वो एग्जिस्टिंग बिजनेस मतलब कि जो पहले से बिजनेसेस है उनके ऊपर भी अप्लाई होंगे, और जो न्यू फैक्ट्रीज बनी जा रही है स्टेट के अंदर उनके ऊपर भी अप्लाई होगी। ये वाला पॉइंट भी आपको याद रखना है। वहीं पे मध्य प्रदेश जो है उन्होंने भी जो लेबर लॉज है उनको नेक्स्ट थाउजेंड डेज के लिए सस्पेंड कर दिया गया है, और फ्यू इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स जो है वो लाए गए हैं, जैसे कि जो एम्प्लॉयर है उन्होंने जो है वर्किंग आवर्स को इंक्रीज़ कर दिया है, आठ से बारह घंटे हो गए हैं, और अब एक हफ्ते में सेवेंटी टू आवर्स जो है वो ओवर टाइम वर्क करा सकते हैं जो भी ओनर होते हैं वो अपने वर्कर से, और ये एम्प्लॉयज़ के विल के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितने घंटे काम कराना चाहते हैं। ये वाला फैक्ट याद रखेंगे, ये कहाँ पे हुआ है, मध्य प्रदेश के अंदर हुआ है, उत्तर प्रदेश का अलग था। वहीं पे जो फैक्ट्री रजिस्ट्रेशन है वो अब सिर्फ एक दिन में हो जाएगा। पहले क्या होते थे, तीस दिन लगते थे, बट अब उसको एक दिन में कवर कर दिया जाएगा। और जो लाइसेंस है वो दस साल के बाद रिन्यू कराया जाएगा। पहले क्या होता था, एक साल के अंदर लाइसेंस को रिन्यू कराया जाता था, बट अब उस टाइम पीरियड को बढ़ा के दस साल कर दिया गया है। और जो प्रोविज़न ऑफ पेनल्टी था ऑफिशियल्स के ऊपर और नोट कंप्लाइंग द डेडलाइन जो है, इस चीज़ को भी ख़त्म कर दिया गया है। इंडस्ट्रियल यूनिट्स जो हैं उनको एग्जाम्प्ट कर दिया गया है कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के अंदर जो प्रोविजंस है अब आपको वो फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एग्जाम्प्ट किया जाता है। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन जो है वो वर्कर्स को अपनी कन्वीनियंस मतलब अपनी मर्जी से अब रख सकते हैं। हालांकि वर्कर्स के साथ बहुत ख़राब हुआ है ये, क्योंकि लेबर लॉज जो है वैसे हटा दी गई है, बट इसके पीछे रीज़न दिया गया कि अभी जो है वो इकोनॉमी बहुत ज़्यादा स्लो चल रही है, तो हमने उसको बूस्टअप करने के लिए ये चीज़ की है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो बिजनेसेस हैं, स्टार्टअप्स हैं, या फिर जो दूसरी कंट्री से या दूसरे एरिया से बिजनेसेस आते हैं उनको अट्रैक्ट किया जा सके। तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस का ये एक तरीके से एक्सप्लेनेशन दिया गया। यहाँ पे जो लेबर डिपार्टमेंट होती है या फिर जो लेबर कोर्ट होता है वो इंटरफेयर नहीं करेगा जो भी इंडस्ट्री एक्शन करेगा। तो ये वाले जो प्रोविज़न है इंडस्ट्रियल एक्ट 1947 के, उनको डाइल्यूट कर दिया गया है, मतलब ख़त्म कर दिया गया है। कॉन्ट्रैक्टर्स जो हैं जो कि 50 वर्कर से कम एम्प्लॉय करते हैं वर्कर्स को, अब वो विदाउट रजिस्ट्रेशन जो है वो काम कर सकते हैं under contract labour regulation and abolition act 1970 के अंदर। ये वाली पॉइंट भी आपको याद रखना है। वहीं पे जो मेजर रिलैक्सेशन न्यू इंडस्ट्रीज़ को दी गई है उसमें राइट ऑफ वर्कर्स जो हैं उनको एग्जाम्प्ट कर दिया गया है कि आपको ये प्रोविजंस फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि health and safety at work हुआ करता था, बेटर वर्क इन्वायरमेंट हो गया, drinking water, ventilation, creche, weekly holidays, interval of rest, इन सबको ख़त्म कर दिया गया है, एग्जाम्प्ट कर दिया गया है कि किसी को अगर फॉलो करना है तो कर लो, वरना कोई ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ जो है रजिस्ट्रार्स जो थे, इंस्पेक्शंस जो थी वो हुआ करती थी पहले, उनको भी एग्जेम्प्ट कर दिया गया है कि वो अपने मतलब कि अगर मान लीजिए कि कोई कराना चाहता है अपना तो वो अपने कन्वेंस के अकॉर्डिंग करा लो, वरना कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। और एम्प्लॉयर्स जो हैं उनको पेनल्टी से भी एग्जेम्प्ट कर दिया गया है अगर वो किसी भी लेबर लॉ को वॉयलेट करते हैं तो, ठीक है। तो ये अभी तक हमने industrial relation का किया। आज जो है हम एक साइंस बेस्ड एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, फिर एक एमसीक्यू आपको आंसर करना है, उसके बाद में आपका हिंदी का कंटेंट आ जाएगा। तो देखिए शुक्रायन जो है वो इसरो का एक न्यू एक्सपेरिमेंट है, उससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट आपको दी गई है, आपको बताना है कि क्या ये स्टेटमेंट सही है या नहीं है। तो first, it is a mission to study Venus for more than four years. तो यहाँ पे कहा गया है कि ये वीनस को पढ़ने के लिए जो है ये मिशन किया गया है और ये चार साल से ज़्यादा का होगा। और वहीं पे जो सैटेलाइट प्लान की गई है वो किससे जाएगी, G S L V M K two rocket से जो है इसको लॉन्च किया जाएगा। ये दोनों स्टेटमेंट आपके सामने है। ऑप्शन है A one only, B two only, C both one and two, D neither one no two. तो आज जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं इस वीडियो को, पहले तो यार सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और दूसरा जो है मैं रूल बता देती हूँ कि ये स्टेटमेंट आपके सामने है, आपको देखना है, वीडियो को पोस्ट करना है और फिर आपको आंसर करना है, खुद को करना है एनालाइज। ओके डन, स्टेटमेंट देख ली। तो देखिए यहाँ पे जो सही आंसर है वो सी है, बोथ वन एंड टू दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो ठीक है। एक बार मैं एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दे देती हूँ। तो ये जो है वीनस को स्टडी करने के लिए शुक्रायन, देखिए शुक्र ग्रह ही कहते हैं वीनस को, तो ये तो बिल्कुल सिंपल है कि वीनस से में किया जाता है। चार साल से ज़्यादा का जो टाइम है वो इस मिशन में दिया जाएगा। और इसका जो साइंटिफिक ऑब्जेक्टिव है इस मिशन को लॉन्च करने का वो ये है कि जो सरफेस प्रोसेसेज है वीनस के उनको इन्वेस्टिगेट करना, और जो सब सरफेस की शैलो डेप्थ है, मतलब थोड़ी सी जो डेप्थ है उसके अंदर जाके भी काम करना है, मतलब कि उसको भी डिस्कवर करना है। जो सोलर विंड्स है वो वीनस के आयनोस्फेयर से, मतलब जो लेयर है वीनस की एटमॉस्फेरिक लेयर जो है उससे किस तरीके से इंटरेक्ट करती है, वहीं पे उनका स्ट्रक्चर देखना, एटमॉस्फेयर का कॉम्पोजिशन क्या है, डायनेमिक्स क्या है, ये शुक्रायन मिशन के अंदर की जाती है। ये जो होगा किस तरीके से लॉन्च होगा, G S L V M K two rocket के थ्रू होगा। ये वाली जो चीज़ है ये आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। तो बस बेसिकली ये है कि ये जो ऑर्बिट है ये ग्रेजुअली रिड्यूस हो जाएगा सेवरल मंथ्स के लिए, ये वाला ठीक है, इतना बस आपको याद रखना है। ये वाला जो है ये आप मेरे को कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। ब्लू कॉर्नर नोटिस जो है वो न्यूज़ में है, ये आपको बताना है कि किस वजह से न्यूज़ के अंदर है। A is I U C N, B is F A T F, C Interpol, D is I M F. तो ये चारों आपके सामने हैं। इसका जो सा भी आंसर है उसके ऊपर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है, वो मैं अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ। आपके जो एग्ज़ाम है उसके लिए ये वाली चीज़ इंपॉर्टेंट है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। Telegram चैनल पे भी मैं उसको पोस्ट कर रही हूँ, इसका जो आंसर है मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके बारे में, ठीक है। तो आप इसको कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए। उसी के साथ ये देखिए यही वाली चीज़ें जो मैंने अभी आपको इंग्लिश में समझाई, ये सारी मैंने आपको हिंदी में दे दिया है। हिंदी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं Telegram चैनल पे ये जो कुछ पिक्चर्स है वो पोस्ट कर दूंगी। हालांकि आप यहाँ से भी इसको पढ़ सकते हैं, सभी वही चीज़ें मैंने डाली हुई है। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट भी दे रखा है मैंने इसके अंदर, और जो अभी अप्रोचेस समझाई है वो भी है, तो इसको आप एक बार रीड कर लीजिए क्योंकि वीडियो वरना बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। समझा मैंने आपको वहाँ पर दिया ही है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.